Ram Ram, जय हिंद। हम बात करेंगे Revital के बारे में। Revital का नाम तुम लोगों ने सुना होगा, कभी ना कभी खाया ही होगा। अच्छा, हम यहाँ पे क्लियर कर देते हैं, Revital भी बाकी मल्टीविटामिन की तरीके ही एक मल्टीविटामिन है। चूंकि मल्टीविटामिन तुमने बहुत सारे बॉडी बिल्डर्स के मुंह से सुना है, जिस जो कंपनी उनको पैसा देती है उन्होंने उसको प्रमोट किया, तो इस वजह से तुम्हें ये लगता है कि Revital एक अलग मल्टीविटामिन है और वो एक अलग मल्टीविटामिन। Revital पहले जो आता था वो बेसिक मल्टीविटामिन होता था। जैसे कि पहले टाइम पे देखोगे, आज से पाँच छः साल पहले जब इतना फिटनेस का स्कोप नहीं था, चीज़ें नहीं थी, तब कोई भी अगर जाता था डॉक्टर के पास, ठीक है, और उनसे बोलता था कि हमें weakness है, कमजोरी है, या हमें ये दिक्कत हो रही, वो दिक्कत हो रही, वो प्रॉपर जो उनकी जो बीमारी है उसकी मेडिसिन के अलावा Revital ज़रूर लिखते थे ताकि तुम एक्टिव रहो दिन भर, बॉडी में एक अलर्टनेस बनी रहे। तो वो किस वजह से होती है? वो होती है मल्टीविटामिन की वजह से, जो कि मिलता है Revital से, ठीक है। अब Revital के उतने ज़्यादा प्रचार पहले किए नहीं गए थे, लेकिन अब जो है दोबारा से Revital मार्केट में आ रहा है एक अच्छी तरीके से। Revital अब लेके आ रहा है साथ में अपने जिंक और मैग्नीशियम और जिनसेंग, बहुत सारी चीज़ें एलिमेंट और ऐड करके ला रहा है, ठीक है। अब समझते हैं कि Revital अगर हम लेना चाहते हैं तो डेली ले सकते हैं क्या? बिल्कुल ले सकते हो। Revital अगर as a multivitamin daily use करना चाहते हो तो बिल्कुल ले सकते हो, क्योंकि Revital कोई मेडिसिन नहीं है, ये एक मल्टीविटामिन है जिसकी नीड हर इंडिविजुअल को है। अब हर इंडिविजुअल को क्यों है उसके ऊपर बात करोगे तो हर इंडिविजुअल के ऊपर इसलिए है इसकी ज़रूरत, इसको इसकी ज़रूरत इसलिए है क्योंकि डेली कोई भी फ्रूट्स नहीं खा पा रहा है। अगर हम तुमसे कहें कि इस फ्रूट से विटामिन सी, इससे के, इससे बी ट्वेल्व, ये सारी चीज़ें मिलेंगी और ये सारा कंपाइल करके तुम खाओ, नहीं खाओगे तुम, तुम बिल्कुल भी नहीं खाओगे क्योंकि खा ही नहीं पाओगे। इस वजह से क्या होता है, कई बार हमारी बॉडी में न्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी हो जाती है, तो उसको बराबर मेंटेन रखने के लिए तब हम कंज्यूम करते हैं क्या, तब हम कंज्यूम करते हैं Revital. Revital भी एक मल्टीविटामिन है, जैसा कि हमने बार बार बोला है तुमसे, ठीक है। अब यहाँ पे अगली बात हम यहाँ पे करते हैं कि अगर बॉडी में, मतलब देखो मेरी तरफ से बिल्कुल ओके है, Revital ले सकते हो, बट अगर तुम्हारी डाइट बहुत बैलेंस तरीके की है जिसमें कि गुड फैट्स भी हैं, फाइबर भी है, बाकी न्यूट्रिएंट्स के लिए सब्जियां भी ले रहे हो, फ्रूट्स भी ले रहे हो, सब कुछ बराबर है, तब तुम्हें लेने की जरूरत नहीं है। बट हमें लगता है कि आज दस में से नौ लोग अपनी पर्सनल लाइफ में इतना इतना परेशान है कि उसके उनके पास खुद को इतना मैनेज रखने के लिए टाइम है नहीं। तो सबसे पहली दिक्कत कब आती है जब तुम्हारे अंदर विटामिन की कमी होती है कि सबसे पहली आती है कि तुम रात में कितनी भी नींद पूरी कर लो तुम्हें नींद आएगी ही आएगी, ठीक है। रात में चाहे जितना सो लो दिन भर नींद आएगी ही आएगी। दूसरा है आलस। आलस बहुत आता है जब तुम्हें विटामिन डेफिशिएंसी होती है तो तुम्हारी बॉडी में मतलब एक लेजीनेस बना रहेगा परमानेंट। तीसरी चीज़ अगर हम यहाँ पे बात करें, खाना कम खाओगे ज़्यादा खाओगे भूख लगती रहेगी या बिल्कुल भूख नहीं लगेगी, दोनों चीज़ें बिल्कुल ऊपर नीचे हो जाएंगी, ठीक है। ये डेली के सिम्टम्स अगर तुम देख रहे हो कि तुम अच्छा खाना खा भी रहे हो फिर भी तुम्हें weakness लग रही है, तुम किसी भी चीज़ में अच्छा फोकस नहीं कर पा रहे हो, दिमाग नहीं लगा पा रहे हो, बहुत सारी चीज़ें हैं, अगर ये सारी चीज़ें तुम फेस कर रहे हो इसका मतलब है कि तुम Revital ले सकते हो या फिर कोई भी मल्टीविटामिन ले सकते हो। अब मल्टीविटामिन जब तुम लेने लगोगे तब तुम्हें समझ में आएगा कि तीन से पाँच दिन के अंदर तुम देखोगे ये दिक्कतें जो थी डेली की, लेजीनेस हो गया, भूख न लगना या ज़्यादा भूख लगना, ये सारी सॉल्व हो रही हैं क्योंकि बॉडी को उतना न्यूट्रिशन मिल चुका है। तो इसलिए Revital के लिए गुड टू गो है, ले सकते हो, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। और अदर मल्टीविटामिन भी लेना चाहते हो वो भी ले सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है और बेस्ट ही है तुम्हारे लिए। Ram Ram. जय।